आज मैं आपके सब शेयर करूंगी दिलकुष की एसेपी तो दिलकुष बनाने के लिए हमें एक कप बेसन चाहिए उसको अच्छे से छान लेना है एक कप शकर चाहिए उसको पिगला लेना है जाएगा सब्सक्राइब जाएगा जैसा है एक कप समूथ ट्यक्च्चर बन जाएगा उसको हम इसको घुड़ा जाएगा लेया है एक कंटेनर में डाल देंगे और उसको ना कट पहले से कर लेंगे और देन उसको ठंडा होने रखेंगे यूम टेंप्रेशर में आने के पार उसको निकाल लेंगे और ये पुरा तयार है खाने के लिए इंजोई विद्यों ट्रेंड्स और फैमली